Bro एक आगामी भारतीय तेलुगु भाषा की fantasy comedy film है, जो Trivikram Srinivas द्वारा लिखित पटकथा से Samuthirakani द्वारा निर्देशित है। इसका निर्माण People Media Factory और Zee Studios के तहत किया गया है। Samuthirakani की अपनी Tamil film Vinodhaya Sitham 2021 की रीमेक। इसमें Pawan Kalyan, Sai Dharam Tej, Priya Prakash Varrier, Ketika Sharma, Brahmanandam और Subbaraju शामिल हैं। संगीत थमन एस द्वारा रचित है, छायांकन सुजीत वासुदेव द्वारा किया गया है और संपादन नवीन नूली द्वारा किया गया है। Bro 28 जुलाई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। मार्कंडेयुलु मार्क हैदराबाद, तेलंगाना में एक IT कर्मचारी है जो एक प्रेमिका पाने की इच्छा रखता है। वो एक प्रभावशाली व्यक्ति है जो अपने हितों को दूसरों से पहले रखता है, जिसमें उसका अपना परिवार भी शामिल है, जिसमें उसकी मां ईश्वरी, बहनें वीणा और गायत्री शामिल हैं। एक बार आंध्र प्रदेश से सड़क मार्ग से लौटते समय मार्क एक दुर्घटना का शिकार हो जाता है और उसकी मृत्यु हो जाती है। जब वह जागता है तो वह खुद को एक अजीब अंधेरी जगह में पाता है, जहां काले कपड़े पहने एक आदमी उसके पास आता है और खुद को समय के रूप में पेश करता है। टाइम ने मार्क को सूचित किया कि पृथ्वी पर उसका समय समाप्त हो गया है। ये सुनकर मार्क उससे विनती करता है कि उसकी कंपनी और परिवार हर चीज़ के लिए उसके काम पर निर्भर है। वो टाइम से उसे वापस भेजने के लिए कहता है ताकि दुनिया छोड़ने से पहले वो अपने परिवार और कंपनी को बेहतर स्थिति में ला सके। समय सहमत हो जाता है, लेकिन इस समझौते के बारे में गोपनीयता के आधार पर और इस शर्त पर कि वह हमेशा उसके साथ रहेगा, उसे केवल तीन महीने का समय देता है। इस प्रकार मार्क दुर्घटना से बच जाता है और टाइम के साथ घर लौट आता है। अगले तीन महीनों के दौरान मार्क को अपने निजी जीवन में कई बाधाओं का सामना करना पड़ा, जिसे टाइम ने देखा। महाप्रबंधक के पद के लिए एक युवा आईआईएम स्नातक वेणुगोपाल के पक्ष में उन्हें दरकिनार कर दिया गया, जिसके विरोध में उन्हें अपनी नौकरी से इस्तीफा देना पड़ा और कार्यालय छोड़ना पड़ा। कुछ ही मिनटों में उसे खबर मिलती है कि ईश्वरी बेहोश हो गई और उसे अस्पताल ले जाया गया। वहां उसे पता चला कि ईश्वरी को पार्किंसंस रोग प्रारंभिक चरण में है और उसे आगे के इलाज के लिए उसे अमेरिका ले जाने की सलाह दी गई है। समय उसे ये भी एहसास कराता है कि उसकी बचत जल्द ही खत्म हो जाएगी। मार्क ने अपना काम फिर से शुरू किया। मार्क की बड़ी बहन वीणा, जिसके लिए वह अपने सबसे अच्छे दोस्त कृष्णमूर्ति के बेटे के साथ गठबंधन को अंतिम रूप दे रहा था, शादी के लिए असहमत है। उसकी आंखों के सामने वह अपने प्रेमी के साथ घर छोड़ देती है। कुछ सप्ताह बाद चर्चा के दौरान अनुपस्थित रहने के कारण बोर्ड बैठक में मार्क का अपमान किया गया। वो बार में टाइम को इसके बारे में डांटता है और उसके एमडी ने उसे सुन लिया है। मार्क का आइडिया काम कर गया और कंपनी को ज़्यादा मुनाफा हुआ। एमडी अध्यक्ष बनने के लिए आगे बढ़ता है और मार्क प्रबंध निदेशक बन जाता है। इस प्रकार वह अपनी महत्वाकांक्षा से ऊपर पहुंच गया। वो ईश्वरी को घर लाता है और इस बात से हैरान है कि ईश्वरी को वीणा के रिश्ते के बारे में पता है और वह उसे समझाने में सफल हो जाती है। मार्क को उन्हें स्वीकार करना होगा, जो उन्होंने यह महसूस करने पर किया, टाइम की मदद से, कि कृष्णमूर्ति के बेटे का किसी अन्य महिला के साथ संबंध था, जो अपने बच्चे से गर्भवती थी और वह और कृष्णमूर्ति उस पर गर्भपात कराने के लिए दबाव डाल रहे थे। फिर वह गायत्री की शादी रद्द कर देता है और उसे आगे पढ़ने की अनुमति देता है।
वो अपनी जिम्मेदारियां विनम्रता से निभाते हैं और अब पहले की तरह हावी नहीं होते। वो अपने परिवार के साथ भी अधिक समय बिताते हैं और उनके साथ आनंद लेते हैं। वो स्विट्जरलैंड में गायत्री की उच्च शिक्षा के लिए पूरा भुगतान करता है। कृपया हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमें आपके समर्थन की आवश्यकता है जो हमारे जीवन को बदल सकता है और हमें प्रेरित कर सकता है।